हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने चैनल Nib-N-Nob पे आपका स्वागत करता हूं। ये चैनल टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा motto ही है Quality Education Sabka Adhikar। और अगर आप पूरा सिलेबस कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, कोनिक सेक्शन चैप्टर का आखिरी सेक्शन अब शुरू हो रहा है। हमने अब तक इसमें सर्कल, फिर पैराबोला और उसके बाद इलिप्स के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे और एक्सरसाइज 11.1, 2 और 3 पूरी कर ली थी। अब हम नेक्स्ट जो कर्व करने जा रहे हैं वो है हाइपरबोला। अब ये क्या है? ये भी इलिप्स से मिलती जुलती चीज है, लेकिन कर्व बिल्कुल डिफरेंट है। वो इस तरह से है कि एक स्ट्रेट लाइन पर दो पॉइंट हैं और इन दोनों पॉइंट से जो पॉइंट्स की दूरी होगी उनका डिफरेंस बराबर होगा। अभी हमने इलिप्स में क्या किया था कि दो पॉइंट फोकाई जो हैं उनसे दूरी का सम बराबर है। अब है कि जो डिस्टेंसेस हैं उनकी दूरी का डिफरेंस बराबर है। तो ये दोनों हैं फोकाई, बिल्कुल इलिप्स की तरह। उसके बाद वो कर्व ऐसी बनती है कुछ इस तरह से, जैसे कि थोड़ा सा वैसे अगर मैं कहूं कंपेयर करने के लिए कि हमने दो पैराबोलाज एक दूसरे के अपोजिट बना दिए, कुछ इस टाइप की शेप ये बनती है। इसकी ये जितने भी पॉइंट हैं इसके ऊपर इस दूरी और इस दूरी का डिफरेंस बराबर, इस दूरी और इस दूरी का डिफरेंस बराबर, तो डिफरेंसेस बराबर होते चले जाते हैं। तो ये फोकाई जिस लाइन पर होती है उसको हम कहते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस ऑफ हाइपरबोला। और ये फोकाई, ये ट्रांसवर्स एक्सिस को जहां कट करती है, कट करती है कर्व, वो होती है वर्टिसेस।
और वर्टिसेस का जो मिड पॉइंट है उस मिड पॉइंट से जो ट्रांसफर एक्सिस से परपेंडिकुलर लाइन जाएगी उसको कहते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस। और ऑब्वियसली फिर लेटस रेक्टम भी होगी, क्योंकि दो हमारे फोकाई हैं तो इन दोनों में से पास होती हुई लेटस रेक्टा भी होगी। तो इसकी इक्वेशन क्या होती है? इसकी इक्वेशन होती है x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. जब एक्स एक्सिस पर फिट कर दी जाती है ट्रांसफर एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस वाई एक्सिस हो जाती है। अगर ये हाइपरबोला इस तरह हो जाए कि वाई एक्सिस हमारी हो जाए ट्रांसफर एक्सिस और एक्स एक्सिस कॉन्जुगेट एक्सिस, तो इसकी इक्वेशन क्या बन जाती है? इसकी इक्वेशन बन जाती है y square upon a square minus x square upon b square is equal to one. तो इस तरह से दो हाइपरबोला की कर्व्स हमारे सिलेबस में हैं जिसका सेंटर जीरो कॉमा जीरो पे फिट है और ट्रांसफर एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस या तो एक्स एक्सिस पे होगी या वाई एक्सिस पर होगी। तो इसके क्वेश्चन क्या होते हैं और किस, इसमें और क्या-क्या चीजें हैं ढूँढने वाली। तो सबसे पहले है एक्सेंट्रिसिटी। एक्सेंट्रिसिटी ई ये है one plus b square upon a square under root. यहां पे प्लस है, इलिप्स में क्या था, माइनस था। और फिर वर्टिसेस क्या हो जाएँगी? वर्टिसेस अगर कॉन्जुगेट, अ, एक्सिस वाई एक्सिस है और ट्रांसफर एक्सिस एक्स एक्सिस है तो ऑब्वियसली एक्स एक्सिस पर होंगी वर्टिसेस, तो plus minus a comma zero. और अगर ये है हमारा हाइपरबोला, मतलब वाई एक्सिस ट्रांसफर एक्सिस है, तो zero comma plus minus a. इसी तरह फोकाई, फोकाई भी एक्स एक्सिस पर हुए तो plus minus a e comma zero, और अगर वाई एक्सिस पे हुए तो zero comma plus minus a e. इतना तो हम अब जान ही गए हैं, हमने इलिप्स किया है तो अब हम जानते हैं कि क्या कुछ किस किस तरह से होता है। अच्छा, और क्या क्या है इसके अंदर? लेटस रेक्टा है, तो लेटस रेक्टा की जो इक्वेशंस हैं वो क्या है? लेटस रेक्टा फोकस में से पास होती है हमेशा, तुम्हें पता है। तो x is equal to plus minus A E और y is equal to plus minus A E, या तो ये होंगी दो इक्वेशनें लेटस रेक्टा की, या ये होंगी। क्यों? क्योंकि यहां पर y axis हमारी ट्रांसफर एक्सिस है और यहां x axis हमारी ट्रांसफर एक्सिस है। ये दोनों केसेस में लेके चल रहा हूं, चाहे ये हाइपरबोला आ जाए चाहे ये हाइपरबोला आ जाए, हमें बस फर्क क्या करना है कि अगर ये वाला हाइपरबोला है तो ट्रांसफर एक्सिस जो है, ट्रांसफर एक्सिस वाई एक्सिस है, मतलब जो प्लस में होगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में से वो ट्रांसफर एक्सिस दर्शाएगा। अब length of latus recta, length of latus recta वही रहेगी जो कि हमारी किसमें थी भला, इलिप्स में थी, two b square upon a. और लास्ट में अगर हम बात करें तो सेंटर की, सेंटर होगा हमेशा जीरो कॉमा जीरो। तो ऐसा करते हैं, इसकी एक्सरसाइज शुरू करते हैं, एक्सरसाइज 11.4। और क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन वही है सबसे पहले कि इसके हमने कोऑर्डिनेट्स फोकाई के निकालने हैं, वर्टिसेस निकालनी है, एक्सेंट्रिसिटी फाइंड आउट करनी है, length of latus rectum hyperbola की, ट्रांसफर एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस। तो हमें सबसे पहला इक्वेशन दी हुई है गिवन हाइपरबोला की, x square upon sixteen minus y square upon nine is equal to one. तो इसमें अब ए कितना और बी कितना है, देखो सबसे पहले हम ये लिखेंगे, here a square is equal to sixteen, b square is equal to nine, means a is equal to four and b is equal to three. फिर सबसे पहले एक्सेंट्रिसिटी देखते हैं हम, eccentricity comma E is equal to one plus b square upon a square under root, ये फॉर्मूला है, यानी one plus nine upon sixteen under root. इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा देखो, sixteen plus nine twenty five, तो फाइव, फाइव अपॉन फोर। तो फोकाई कितना हो गया फिर, देयरफॉर सबसे पहले तो हम सेंटर पता लगाते हैं, सेंटर तो हमेशा जीरो कॉमा जीरो रहेगा। फिर वर्टिसेस वर्टिसेस क्या होंगी? देखो ये एक्स एक्सिस इसकी ट्रांसफर एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस पर इसका वर्टिसेस होंगी और इसका स्क्वायर रूट, ए का स्क्वायर रूट यानी four comma zero and minus four comma zero. फिर फोकाई, फोकाई है ए ई। अब देखो ए ई यहां कैलकुलेट करते हैं, ए ई आ जाएगा four into five upon four, तो फाइव आ गया, तो five comma zero and minus five comma zero. और, अ, हमने लेंथ ऑफ लेटस रेक्टा पता करनी है। अब length of latus recta two B square upon A, यानी कि two into sixteen upon, uh, sorry sixteen नहीं आएगा, नाइन आएगा, two into nine upon four, तो ये कैंसिल हो गया, तो नाइन बाय टू यूनिट्स। तो यही पता करना था, ये हमने पता कर लिया। देखो तो ये क्वेश्चन हमारे पास छह ऐसे क्वेश्चन हैं, पहले फर्स्ट सिक्स क्वेश्चंस यही हैं हमारे पास। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, पेज खत्म हो गया, मैं पेज पलटता हूं और फिर तुम्हें, ए, ये छह क्वेश्चंस में ही एक और क्वेश्चन करके दिखाता हूं। तो स्टूडेंट्स मैं क्वेश्चन नंबर, अ, टू नहीं कर रहा, थ्री नहीं कर रहा, फोर नहीं कर रहा, फाइव कर रहा हूं और इसी तरह का क्वेश्चन नंबर सिक्स है। अगर तुमने ये करना सीख लिया तो तुम सीख जाओगे पहले छह के छह क्वेश्चन कैसे करने हैं। अब तुम देख रहे हो यहाँ पे x square y square upon a square, x square upon b square नहीं है और यहाँ पे भी वन नहीं है। तो जब ऐसा हो जाए तो यहाँ पे जो नंबर होता है उससे हम पूरी इक्वेशन को डिवाइड करते हैं। तो five y square upon thirty six minus nine x square upon thirty six is equal to one, क्योंकि हमारी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है हाइपरबोला की वो होगी या तो x square upon a square minus x, uh, y square upon a square minus x square upon b square is equal to one, या फिर x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. इनमें से कोई एक बनेगी, यहां पर ये बन रही है क्योंकि वाई स्क्वायर प्लस में, लेकिन अब देखो यहां पे फोर आ गया, लेकिन यहां पर तो फाइव है, इससे कैंसिल नहीं हो सकता, तो इसको हमने कैसे लिखा, y square upon thirty six upon five minus x square upon four is equal to one. तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर ए ऐसे आ रहा है, ए स्क्वायर ऐसे आ रहा है। हमने लिखा here a square is equal to thirty six upon five and b square is equal to four. तो यहां पर ए कितना आ गया, a is equal to six upon root five और बी आ गया टू, स्क्वायर रूट कर दिया दोनों तरफ का। अब सबसे पहले फाइंड आउट करनी है एक्सेंट्रिसिटी।
एक्सेंट्रिसिटी ई होती है one plus B square upon A square under root, यानी वन प्लस बी स्क्वायर कितना है four upon thirty six by five A square, और अब ये फाइव ऊपर चला जाएगा, ये फाइव ऊपर गया तो one plus twenty upon thirty six under root. अब ये कैंसिल भी हो सकता है टू से, तो टेन अपॉन एटीन ये फोर से ही कैंसिल हो जाएगा, तो वन प्लस फोर से कैंसिल हुआ तो फाइव बाय नाइन आ गया। और इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, देखो nine plus five fourteen, under root fourteen upon three. तो ए ई भी इसी बहाने हम निकाल ही लें, क्योंकि फोकाई के जो हमारे, अ, कोऑर्डिनेट्स हैं वो ए ई से आने हैं। तो ए कितना था, ए था हमारा सिक्स अपॉन रूट फाइव, तो six upon root five into root fourteen upon three, तो थ्री से कैंसिल हुआ टू, ये आ गया two under root fourteen upon under root five. तो इसको ऐसे भी रहने दे सकते हैं हम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम चलते हैं, अब एक्सेंट्रिसिटी तो हो गई फाइंड आउट और ए ई भी फाइंड आउट हो गया। तो सबसे पहले सेंटर, सेंटर स्टूडेंट्स हमेशा जीरो कॉमा जीरो रहेगा, चाहे ट्रांसफर एक्सिस एक्स एक्सिस हो चाहे ट्रांसवर्स एक्सिस वाई एक्सिस हो। पिछले क्वेश्चन में ट्रांसवर्स एक्सिस एक्स एक्सिस थी, लेकिन यहां पर ट्रांसवर्स एक्सिस वाई एक्सिस है, क्योंकि एक्स माइनस में और वाई प्लस में, जो प्लस में होता है वही ट्रांसवर्स एक्सिस उसकी होती है। उसके बाद वर्टिसेस, वर्टिसेस होती हैं, अब वाई एक्सिस पर, अ, वर्टिसेस होंगी तो जीरो कॉमा ए यानी six upon root five comma zero comma minus six upon root five plus minus A. फिर फोकाई, फोकाई होंगे zero comma A E plus minus A E, और ए ई की वैल्यू है two root fourteen upon root five, two root fourteen upon root five comma zero comma minus two root fourteen upon root five. Sorry यहाँ पे आएगा, ये लाइन है यहाँ पे नहीं आएगी। तो ये हो गई, हो गए फोकाई। फोकाई के बाद हमने एक्सेंट्रिसिटी, फोकाई, सेंटर ये ढूंढ लिया, वर्टिसेस, अ, भी ढूंढ ली, और अब लेटस रेक्टम की बारी है। तो Length of latus rectum is equal to two B square upon A. तो two into B square, B कितना है यहां पर देखो, बी स्क्वायर है फोर, तो two into four upon A कितना था सिक्स अपॉन रूट फाइव, तो ये कैंसिल हो गया, तो ये आ गया root four root five upon three units. तो ये लेंथ ऑफ लेटस रेक्टा आ गया। अगर हमसे पूछा जाए तो हम ये भी बता सकते हैं कि ट्रांसवर्स एक्सिस जो है वो कौन सी है, ट्रांसवर्स एक्सिस होगी Y axis, that is x equal to zero. और अगर पूछा जाए कॉन्जुगेट एक्सिस, तो कॉन्जुगेट एक्सिस होगी एक्स एक्सिस इस हाइपरबोला की, और उसकी इक्वेशन होगी y is equal to zero. तो इतनी हम, अ, जानकारी इस हाइपरबोला की इसकी इक्वेशन देखकर ही निकाल सकते हैं। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन हमने सॉल्व किया और पहले छह क्वेश्चन तुम इस तरह से कर सकते हो। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो स्टूडेंट्स ये है question number seven. Question number seven से लेके फोर्टीन तक हमने क्या करना है, अ, फोर्टीन नहीं फिफ्टीन तक हमें इक्वेशन पता करनी है पैराबोला हाइपरबोला की, अगर हमें कुछ गिवन कंडीशंस दी हुई हैं। तो यहाँ पे गिवन कंडीशंस हैं वर्टिसेस और फोकाई, हमें वर्टिसेस और फोकाई दिए हुए हैं। तो इसकी ट्रांसफर एक्सिस कौन सी दिखाई दे रही है, देखो वर्टिसेस और फोकाई दोनों एक्स एक्सिस पर हैं, तो clearly transverse axis is X axis. एक बात तो हमें पता चल गई, यानी कि इसकी इक्वेशन कैसी होगी, X square upon A square minus Y square upon B square is equal to one, ये होगी। ए और बी का हमें पता लगाना है। तो अब यहां पे वर्टिसेस प्लस माइनस टू है, तो here A is equal to two और ए ई यानी कि फोकाई जो है वो थ्री है। अब ए ई कितना होता है, अगर हम ध्यान से देखें तो ई होता है one plus B square upon A square under root, यानी कि A square plus B square under root upon A, और यहां ई है तो इसको यहां ले जाओ तो ए ई हो जाता है A square plus B square under root, ये हो जाता है। तो ए ई की वैल्यू ये होती है, which implies ए ई की ये वैल्यू पुट कर रहा हूं मैं, A square plus B square under root is equal to three. अब ए की वैल्यू यहां, यहां से पुट कर दो, four plus b square is equal to nine, square कर दिया, दोनों तरफ का स्क्वायर रूट हट गया, ये इसका स्क्वायर हो गया, तो बी स्क्वायर कितना आ गया, ये फोर इधर गया तो nine minus, uh, sorry, nine minus four is equal to five, तो ये आ गया। तो अब हम कहेंगे therefore equation of hyperbola is x square upon a square minus y square upon b square is equal to one, that is x square upon a square. A square की कितनी वैल्यू है, four, minus y square upon b square, b square की वैल्यू है फाइव इज इक्वल टू वन। तो ये इक्वेशन हमारी बन गई। ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर एट भी इसी तरह है, लेकिन उसकी ट्रांसफर एक्सिस वाई एक्सिस है। मैं फिर बता रहा हूं कि क्वेश्चन नंबर एट और नाइन बिल्कुल इसके जैसे ही हैं, क्योंकि वर्टिसेस और फोकाई गिवन है, तुमने यही फॉर्मूले लगाने हैं इसी तरह से, लेकिन इक्वेशन बनेगी x square upon a, y square upon a square minus x square upon b square is equal to one. ये इक्वेशन बनेगी क्योंकि उसकी ट्रांसफर एक्सिस क्या होगी, वाई एक्सिस होगी। वो क्वेश्चन देखते ही तुम्हें पता लग जाएगा। तो ये तो थे क्वेश्चन नंबर सेवन, एट और नाइन। अब हम चलते हैं, अ, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ, और टेन में क्या गिवन है देखो। टेन में दिया हुआ है फोकाई, फोकाई है plus minus five comma zero and length of transverse axis, length of transverse axis is equal to eight. तो लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस होती है टू ए, इसका मतलब टू ए जो है वो एट है एंड फोकाई दिया हुआ है तो A E is equal to five है। ऑल्सो ट्रांसवर्स एक्सिस कौन सी है, ट्रांसवर्स एक्सिस इज कौन सी है बताओ, फोकाई कौन सी एक्सिस पर है, एक्स एक्सिस पर। Transverse axis is x axis, ये भी हमें पता लग गया। तो अब हमारे पास क्या है, ए इज इक्वल टू फोर और ए ई की वैल्यू पुट कर रहा हूं, a square plus b square under root is equal to five. तो अब यहाँ ए की वैल्यू पुट कर दो, sixteen plus b square under root is equal to five, means sixteen plus b square is equal to twenty five. तो बी स्क्वायर कितना आ गया, ये ट्वेंटी फाइव में से सिक्सटीन उधर जाके माइनस होगा तो नाइन, तो ए स्क्वायर की वैल्यू भी आ गई, ए स्क्वायर सिक्सटीन होगा और बी स्क्वायर नाइन होगा, तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, therefore equation of hyperbola is x square upon sixteen minus y square upon nine is equal to one. X square upon sixteen आया minus y square upon nine आया क्योंकि ट्रांसवर्स एक्सिस एक्स एक्सिस थी। अगर ट्रांसवर्स एक्सिस वाई एक्सिस होती तो हम लिखते y square upon sixteen minus x square upon nine is equal to one. तो इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन भी ऐसा ही है क्योंकि उसमें कॉन्जुगेट एक्सिस दी हुई है। देखो जब कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ दी हुई हो, ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ जो है वो होती है टू ए, और कॉन्जुगेट एक्सिस की अगर लेंथ दी हुई है तो कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ होती है टू बी। बस इतना फर्क है। तो अगले क्वेश्चन में टू बी दिया हुआ है और a square plus b square under root दिया हुआ है तुमको, फोकाई दिया हुआ है, तो तुम बी स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दोगे और एक्स स्क्वायर की वैल्यू ढूंढ लोगे, ए स्क्वायर की वैल्यू ढूंढ लोगे। तो इतना ही करना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन भी तुम अपने आप कर पाओगे। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में फोकाई दिया हुआ है एक तो foci plus minus three under root five comma zero, और एक और चीज दे रखी है, लेंथ, लेटस रेक्टम की लेंथ दी हुई है, and length of L R, latus rectum shortcut में लिख सकते हैं हम, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम दी हुई है एट। तो यहां पर फिर से हमारा जो ट्रांसवर्स एक्सिस है वो एक्स एक्सिस नजर आ रहा है हमको, तो हम यही कहेंगे कि clearly transverse axis is x axis, यानी कि x square minus y square type की इक्वेशन बनेगी। और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होती है, देखो दोनों में से हम निकालते हैं। फोकाई क्या होती है, A E is equal to three under root five, और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम होती है two b square upon a is equal to eight. अब हमारे पास देखो ए ई है, तो ए ई की वैल्यू क्या है? पहले तो हम यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी फोर ए। देखो ए इधर चला गया, टू से एट कैंसिल हो गया, तो बी स्क्वायर की वैल्यू फोर ए आ गई। और हम जानते हैं कि ए ई कितना होता है, A square plus B square under root, ये है थ्री अंडर रूट फाइव। दोनों तरफ का स्क्वायर कर देते हैं तो हमारे पास आएगा A square plus B square is equal to, इसका स्क्वायर करेंगे तो नाइन इंटू फाइव हो जाएगा, यानी फोर्टी फाइव। अब बी स्क्वायर की वैल्यू यहां पर फोर ए पुट कर देते हैं हम, तो हमारे पास आ गया A square plus four A minus forty five is equal to zero. क्या हो गया ये? ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, फोर्टी फाइव इधर आ गया और बी स्क्वायर में फोर ए पुट कर दिया। अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा a is equal to minus nine और फाइव। अब हम सब जानते हैं कि ए की वैल्यू अपने आप में ही प्लस में होती है, माइनस में नहीं होती कभी भी। तो a is equal to five choose करेंगे हम यहाँ पर, और बी स्क्वायर की वैल्यू भी ढूंढ लेंगे। तो a is equal to five है और बी की वैल्यू क्या आ गई, therefore b square is equal to four a, यानी फोर इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी, तो बी स्क्वायर की वैल्यू भी आ गई। तो अब हम लिखेंगे therefore equation of hyperbola x square, x square किस लिए ले रहा हूं, क्योंकि कॉन्जुगेट एक्सिस, ट्रांसवर्स एक्सिस इसकी एक्स एक्सिस थी, तो x square upon a square, a है फाइव तो एक्स स्क्वायर हो जाए, ए स्क्वायर हो जाएगा twenty five minus y square upon twenty, क्योंकि बी स्क्वायर की वैल्यू ट्वेंटी है, इज इक्वल टू वन। तो ये स्टूडेंट्स हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और, अ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरह ही तुमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी कर लेना है, और, अ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन मैं तुम पर छोड़ता हूं, वो तुम अपने आप देखकर जरूर सॉल्व करना। और इस तरह से हमारा ये चैप्टर, ये एक्सरसाइज खत्म हो गई, अ, जो कि था कोनिक सेक्शन। एक मैं कम-, अ, तुम्हें रिक्वेस्ट करूंगा स्टूडेंट्स, जो हर वीडियो में करता हूं, कि कमेंट सेक्शन में जाके वन टू फाइव के स्केल पर इस वीडियो को रेटिंग ज़रूर देना, और अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। शेयर किस लिए? क्योंकि Quality Education Sabka Adhikar है। और अगर तुम ट्यूशन से मुक्ति पाना चाहते हो तो ट्यूशन जो है उसे छोड़ना चाहते हो, जिसमें तुम्हारे पेरेंट्स का पैसा और तुम्हारा टाइम दोनों ही लगता है, वो बचा कर भी तुम सारा का सारा सिलेबस कर सकते हो। कैसे?
फ्री में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। सब्सक्राइब का बटन क्लिक करो और फिर मेरे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट चेक करो। तुम्हें टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तीनों ही क्लासेस की चैप्टर वाइज वीडियोस की प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जहां से तुम पूरा सिलेबस कवर कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स, कोनिक सेक्शन का चैप्टर यहां खत्म हुआ। अब तुमने ये चैप्टर की प्रैक्टिस करनी है। बेस्ट ऑफ लक। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। Thank you for watching.